नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है जबलपुर कौटिल्य एकेडमी में। आज का हमारा सेगमेंट है mppsc और UPSC के लिए। बेसिकली mppsc के जीएस पेपर 3 से हम आज का टॉपिक उठा रहे हैं जो कि बायोलॉजी से है, और we will further discuss about biotechnology. तो जो टॉपिक है आज हमारा वो इन इन विट्रो फर्टिलाइजेशन पे यानी ivf पे, साथ में हम Surrogacy और 3 Parent Baby और साथ ही साथ cloning के बारे में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको जो बताना चाहूँगा वो बताना चाहूँगा रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। तो बेसिकली आज हम लोग पढ़ने वाले हैं रिप्रोडक्टिव सिस्टम के बारे में। रिप्रोडक्टिव सिस्टम जिसे हिंदी में हम जनन तंत्र के बारे में, जनन तंत्र के नाम से भी जानते हैं। तो दोस्तों जब हम बायोटेक्नोलॉजी की बात कर रहे हैं तो बायोटेक्नोलॉजी में हम टेक्नोलॉजी का यूज़ करके बायोलॉजिकल चेंजेस लाते हैं। टेक्नोलॉजी का यूज़ करके बायोलॉजिकल चेंजेस लाते हैं। तो पहले समझने के लिए हम बायोलॉजी का जो जनन तंत्र है उसको समझते हैं, उसके बाद फिर हम पढ़ेंगे ivf के बारे में, एंड then इसी से रिलेटेड टॉपिक है, इसको बोलते हैं हम सरोगेट मदर, उसके बारे में, या जिसको हम हिंदी में किराए की कोख के रूप में भी जानते हैं। और साथ में हम पढ़ेंगे माइक माइटोकॉन्ड्रियल थेरेपी या जिसको हम बोलते हैं 3 Parent Baby, इसके बारे में। तो आज का जो मेरा डिस्कशन होगा थ्रू आउट यही रहेगा। साथ में हम देखेंगे कि इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस UPSC में या mppsc में किस प्रकार के पूछे जाते रहे हैं। तो दोस्तों शुरुआत करता हूं मैं अपना जनन तंत्र से। तो जनन तंत्र में जब हम पुरुष जनन तंत्र की बात करते हैं तो पुरुष जनन तंत्र की हम अगर कार्यप्रणाली समझें तो दोस्तों पुरुष जनन तंत्र में दो वृषण होते हैं। दोस्तों ये वृषण वेस्क ट्यूब से जुड़े होते हैं, इसको हम वेस्क डेफरेंस भी बोलते हैं दोस्तों। और ये वेस्क डेफरेंस अल्टीमेटली दोस्तों पेनिस से जुड़ी होती है। इन्हें हम टेस्टिक्स या वृषण कहते हैं। वृषण के पास का जो स्किन होता है इसको अधिवृषण या एपिडिडमिस कहा जाता है दोस्तों। तो दोस्तों होता क्या है कि जो हमारे वृषण होते हैं, इन वृषणों में शुक्राणुओं का निर्माण होता है। तो इस वृषण के अंदर शुक्राणु का निर्माण होता है और साथ में ये वृषण एक हार्मोन होता है, इसको हम बोलते हैं टेस्टोस्टेरोन, उसके श्रावण के लिए भी उत्तरदायी होता है। ठीक है, तो जो सेकेंडरी फीचर्स हमारे, जैसे दाढ़ी का आना, मूछों का आना, आवाज़ का भारी होना, सेकेंडरी फीचर्स, जो सारे सेकेंडरी फीचर्स किसी पुरुष में दिखाई देते हैं वो इस कारण दिखाई देते हैं क्योंकि उसके वृषण से टेस्टोस्टेरोन नामक हार्मोन निकलता है दोस्तों। इसके साथ ही इससे निकलते हैं दोस्तों शुक्राणु, जो कि लगभग 12 से 13 वर्ष का जब कोई युवा जवान हो जाता है तो उस समय उसके शुक्राणु निकलते हैं। साथ में जब हम पढ़ते हैं दोस्तों, तो अगर हम महिला जनन अंग की बात करें तो इसमें हमारे पास अंडाशय, गर्भाशय और अंडवाहिनी नलिका, यानी जिसको हम बोलते हैं फेलोपियन ट्यूब, इसको हम बोलते हैं दोस्तों ओवरी, और इसको हम बोलते हैं यूटेरस। तो ये सेगमेंट्स होते हैं किसी आ, आ, महिला के या फीमेल के, फीमेल पार्ट्स, जिसको हम हिंदी में योनि कहते हैं या इंग्लिश में वेजाइना कहते हैं उसमें। तो दोस्तों होता क्या है, आ, ये जो ओवरी या अंडाशय होते हैं, यहाँ से अंडाणु निकलते हैं दोस्तों। यहाँ से बहुत सारे अंडाणु जाकर फेलोपियन ट्यूब पर चले जाते हैं और इसके बाद जब शुक्रा शुक्राणु यहाँ से आते हैं तो शुक्राणु और अंडाणु का निषेचन जो होता है दोस्तों इस फेलोपियन ट्यूब में होता है। कई बार दोस्तों क्या होता है, ये फेलोपियन ट्यूब जो होती है वो ब्लॉक हो जाती है, ख़राब हो जाती है किसी कारण से। हो सकता है उस महिला को कोई जेनेटिक बीमारी रही हो, माता पिता से बीमारी आई हो, या फिर किसी प्रकार का इन्फेक्शन हो गया हो, कभी किसी ऑपरेशन में कोई इन्फेक्शन हो गया, तो इससे इसकी फेलोपियन ट्यूब कई बार क्या हो जाती है, ख़राब हो जाती है। तो यानी अब फर्टिलाइजेशन नहीं हो पाएगा। तो हमें क्या करना पड़ता है दोस्तों, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन कराना पड़ता है। दोस्तों there is two terms, एक को हम बोलते हैं इन वाइवो, जिसका मतलब होता है नेचुरली, है ना, जैसे हम लोग नेचुरली चीज़ें करते हैं उसको हम बोलते हैं इन वाइवो, और एक टर्म होता है इसको बोलते हैं दोस्तों इन विट्रो। तो इन विट्रो का मतलब होता है आर्टिफिशियली, या जो मानव के द्वारा कराए जाते हैं, मैन मेड होते हैं, आर्टिफिशियली। तो इसी फर्टिलाइजेशन, जो फर्टिलाइजेशन है इसको हम बोलते हैं in vitro fertilization, that is commonly known as IVF. तो होता क्या है इसमें कि जो ओवरी होती है उसमें से बहुत सारे एग्स निकाल लिए जाते हैं, उन एग्स को टेस्ट ट्यूब में ले जाया जाता है और जो पुरुष होता है उसका स्पर्म इसमें ये लोग निषेचित करा देते हैं, फर्टिलाइज करा देते हैं और उसको बाद में इस यूटेरस में स्थापित कर देते हैं।
यूटेरस में स्थापित करने के बाद जब वो ब्लास्टोसिस्ट बनता है, उसको यूटेरस में स्थापित करते हैं तो जाइगोट बन जाता है, और जाइगोट फिर वो जो नेचुरली चीज़ होती है नौ महीने के बाद वो बच्चे के लिए चीज़ें हो जाती हैं। तो ये दोस्तों होता है ivf का प्रोसेस। इसमें एक्चुअली रियल में दो तीन चीज़ें हो सकती हैं। या तो जो पुरुष जनन अंग है वो शुक्राणु पैदा करने के लिए बहुत ज़्यादा कैपेबल नहीं है, यानी आप ऐसा समझ सकते हैं जो स्पर्म की क्वांटिटी है वो कम हो चुकी होगी, या फिर वो बिल्कुल ही ख़त्म हो चुकी है, या उसको कोई ऐसी डिसीज़ है जिसको इनफर्टिलिटी या नपुंसकता बोलते हैं वो हो, हो रहा हो किसी पुरुष को, या फिर महिला में हो सकता है फेलोपियन ट्यूब की कमी हो, फेलोपियन ट्यूब में किसी प्रकार का संक्रमण हो, फेलोपियन ट्यूब खराब हो, उसकी चौक हो, या बहुत ज़्यादा छोटी फेलोपियन ट्यूब हो। या ऐसी स्थिति में कई बार हो सकता है दोस्तों उसके अंडाशय से जो अंडाणु है वही नहीं बन रहा है। अगर अंडाशय से अंडाणु नहीं बन रहा है इस प्रोसेस में वो महिला बायोलॉजिकली किसी की मदर नहीं बन सकती है। लेकिन अगर शुक्राणुओं से शुक्राणु नहीं बन रहे हैं तो वो जो मर्द होगा वो भी बायोलॉजिकल पेरेंट नहीं बन पाएगा। जो ये सारी स्थिति जो होती है किसमें होती है दोस्तों, ivf में होती है। अब क्या होता है दोस्तों, कई बार किसी महिला का ये यूटेरस भी खराब हो जाता है, यानी महिला के ओवम, ओवरी से ओवम तो निकल रहे हैं, फेलोपियन ट्यूब में भी आ रहे हैं, फेलोपियन ट्यूब में आ रहे हैं, निषेचित भी हो रहे हैं, बट वो बच्चे को स्टेबलाइज या आप समझें यहाँ पर रख नहीं पा रही है। तो ऐसी स्थिति में किसी दूसरी महिला का यूटेरस यूज़ करना पड़ता है। जब किसी दूसरी महिला का यूटेरस यूज़ करना पड़ता है, उसी चीज़ को हम लोग दोस्तों बोलते हैं Surrogacy. ठीक है, जब आ, किसी महिला का यूटेरस ख़राब है और वो बच्चे को नहीं रख पा रही है, कंसीव नहीं कर पा रही है, ऐसी स्थिति में वो महिला क्या कर सकती है, Surrogacy को करवा सकती है, यानी किसी दूसरी महिला का आ, यूज़ करे, वो महिला अपना यूटेरस इसको दे और साथ में कर पाए। तो दोस्तों I think आपको ivf का आ, जो मैंने समझा है वो आपको समझ में आया होगा। अब ivf के बाद Surrogacy की हम बात करते हैं। तो इससे आपसे जननांग से रिलेटेड क्वेश्चंस आ सकते हैं कि फर्टिलाइजेशन कहाँ पर होता है, तो आपको पता होना चाहिए फर्टिलाइजेशन फेलोपियन ट्यूब में होता है। या फिर आपसे पूछे बच्चे को कहाँ कंसीव किया जा सकता है, तो आप बताएंगे यूटेरस में कंसीव किया जाता है। अंडाणु का निर्माण ओवरी में होता है। साथ में जब हम स्पर्म्स की बात करते हैं, मेल सीमेन की बात करते हैं, तो उसका निर्माण वृषण में होता है, यानी टेस्टिक्स में होता है। टेस्टिक्स के आसपास की जो त्वचा होती है, जो उसको कंट्रोल करके रखती है, उसको हम एपिडिडमिस बोलते हैं। टेस्टिक्स को स्पर्म बनाने के लिए ज़रूरी है कि उसके आसपास का तापमान कम रहे, यानी जो हमारी बॉडी का टेम्परेचर है वो 37 डिग्री सेंटीग्रेड होता है और टेस्टिकल्स के आसपास का जो टेम्परेचर होता है वो लगभग 34 से 35 के आसपास होता है। ठीक है, इसी कारण जो यूरिन निकलता है, यूरिन गर्म होता है हमेशा, लेकिन स्पर्म गर्म नहीं होते, क्योंकि स्पर्म को हमेशा ठंडे पे बनाया जाता है। अगर वहाँ का टेम्परेचर बढ़ेगा तो स्पर्म काउंटिंग कम हो जाएगी दोस्तों। ठीक है, तो ये कुछ क्वेश्चंस हैं जो हो सकता है पूछे जाएं। रिसेंटली अभी mppsc में क्वेश्चन पूछा गया था कि सर्टोली क्या है। तो दोस्तों जो टेस्टिक्स थे, टेस्टिक्स में अंदर सेल्स होती हैं, जो सेल्स अंदर होती हैं उन्हीं सेल्स को हम सर्टोली सेल्स बोलते हैं। तो ये अभी रिसेंटली आपके mppsc की प्री में पूछा गया था, जो कि मैंने अपने बच्चों को अपनी क्लासेस में पढ़ाया भी था कि सर्टोली क्या है। तो अगर आपसे अगली बार भी पूछा जाता है तो सर्टोली क्या है, तो आप बता सकते हैं जो वृषण है, वृषण के अंदर पाई जाने वाली कोशिकाओं को हम सर्टोली कहते हैं। तो ये आप 11 नंबर के मार्क्स में मानव के जनन तंत्र के बारे में बता सकते हैं कि पुरुष जननांग कैसे होते हैं, महिला जननांग कैसे होते हैं, अंडाशय क्या होता है, गर्भाशय क्या होता है, फेलोपियन ट्यूब यानी अंडवाहिनी नलिका क्या होती है, निषेचन कैसे होता है। और साथ में जब बायोटेक्नोलॉजी में आपसे ivf के बारे में पूछा जाएगा यानी अंतःपरिवेशीय निषेचन, तो आप बता सकते हैं कि एक टेस्ट ट्यूब होता है, उस टेस्ट ट्यूब में हम क्या करते हैं, किसी महिला के अंडाणुओं को ले लेते हैं और उसको निषेचित करा देते हैं शुक्राणु से। क्योंकि ये टेस्ट ट्यूब में होता है इसलिए इसको हमारे फैमिलियर भाषा में टेस्ट ट्यूब बेबी के नाम से भी जाना जाता है। तो ये क्वेश्चन भी आपसे पूछ सकता है, तो आपको उसमें जानना ज़रूरी है कि अगर किसी महिला की फेलोपियन ट्यूब खराब होती है तो उसी स्थिति में वो ivf का ट्रीटमेंट लेती है। और अगर किसी महिला का यूटेरस खराब है, वो बच्चे को कंसीव नहीं कर पा रहा है उसका यूटेरस, उस स्थिति में वो किसी दूसरी महिला का यूटेरस यूज़ करेगी। टेक्नोलॉजी तो अभी भी टेस्ट ट्यूब होगी, लेकिन क्योंकि दूसरी महिला का प्रयोग किया जा रहा है, इस सारी प्रोसेस को हम बोलते हैं Surrogacy, और जो मदर होती है उसको बोलते हैं सरोगेट मदर। ठीक है, इसका दोस्तों हमारे हिंदुस्तान में बहुत गलत फ़ायदा उठाया गया, जैसे कि आपने बहुत स्टार्स के मैं नाम ले नहीं ले सकता हूँ, आपने सुना भी होगा, वो one where one parent baby बन गए, मतलब उनके पास कोई जोड़ा नहीं है, शादी भी नहीं की उन लोगों ने, और उनके बच्चे हो चुके हैं क्योंकि उन्होंने टेस्ट ट्यूब का ही मदद लिया। या फिर कुछ ऐसे स्टार्स जो अपने फिफ्टीज़ में जा चुके हैं और उनकी जो वाइफ है अभी कैपेबल नहीं है, तो उन्होंने भी Surrogacy का मदद लिया और अभी 50-50 साल की उम्र में वो लोग फिर से माता पिता बने। तो ये सारा जो इलीगल काम हो रहा था, या फिर आप जानेंगे कि ऑस्ट्रेलिया से बहुत सारे कपल्स आ रहे थे, तो हमारे हिंदुस्तान के लिए आ रहे थे, यहाँ की महिलाओं को Surrogacy के लिए प्रेरित करते थे कि हम तुम्हें 5 लाख रुपए देंगे, 10 लाख रुपए देंगे और सो ऑन, जितना भी पैसा। तो इसमें बिचौलिया वर्ग का भी निर्माण हो गया दोस्तों, मतलब बीच के मीडिएटर्स आ गए, दलाल लोग आ गए, आ, वो कहने लगे कि हम आप 5 लाख रुपए दीजिए या 10 लाख रुपए दीजिए, हम आपको लेडी ढूंढ के देंगे जो 9 महीने के लिए बच्चा कंसीव कर पाएगी। तो ये सारी बहुत ज़्यादा इमोरल थिंग्स, बहुत अनएथिकल थिंग्स जो होने लगी, उसके कारण हमारे देश की सरकार को इसके खिलाफ कानून भी लाना पड़ा। तो एक एक्ट है, इसको बोलते हैं Surrogacy एक्ट 2020। तो दोस्तों उस Surrogacy एक्ट 2020 में इसके ऊपर लीगल प्रोहिबिशन लगाए गए। एक लीगल प्रोहिबिशन तो ये है कि अगर कोई महिला Surrogacy करना चाहती है तो जो डोनर महिला या स्पॉन्सर महिला है, स्पॉन्सर लेडी है, जो स्पॉन्सर पेरेंट्स हैं, उनके रिलेटिव होना चाहिए। मतलब आप समझिए ननंद हो, भाभी हो, बहन हो, तो उसके रिलेटिव होना चाहिए, क्लोज रिलेटिव होना चाहिए। और साथ में वो जो महिला जो Surrogacy करवा रही है वो मैरिड भी होना चाहिए। ये तो साथ में डाला ही डाला है। और साथ में एक महिला केवल एक ही बार के लिए गवर्नमेंट से परमिशन ले सकती है। तो उसको एसडीएम ऑफिस में जाना पड़ेगा, एसडीएम सर से बात करनी पड़ेगी और आवेदन देना होगा। उसको एक बार जीवन में केवल एक बार Surrogacy के लिए अलाउ किया जाएगा। हाँ, और इस आ, कानून के नियम के तहत कोई भी सिंगल जो मर्द है, यानी आप ये समझिए किसी ने शादी नहीं की है या फिर वो विधुर हो गया, उसकी वाइफ जा चुकी है, डाइवोर्सी है, तलाकशुदा है, वो मर्द इसके तहत अब बच्चा नहीं करवा सकता है। यानी इसमें केवल अधिकार महिला को दिया है। यानी अगर कोई महिला डाइवोर्सी है या महिला विडो हो चुकी है, आ, वो महिला जो 35 से 45 साल के बीच की है, वो महिला क्या कर सकती है, Surrogacy का फ़ायदा उठा के बच्चों को मतलब पैदा कर सकती है। यानी पुरुषों के लिए यहाँ लीगली मना है। और कोई भी दंपति जो हिंदुस्तान का है, बाहर का नहीं, ध्यान रखिएगा, नो नो फॉरेनर्स, केवल हमारे जो हिंदुस्तान के लोग हैं, हिंदुस्तान का कोई भी दंपति Surrogacy के तहत मतलब बच्चे पैदा करवा सकता है, यानी वो किसी लेडी को सरोगेट करवा सकता है। बस लीगल वार्निंग बस इतनी सी है कि उसको जो भी महिला Surrogacy के लिए आएगी वो उसकी क्लोज रिलेटिव होनी चाहिए। और हाँ, दूसरी बड़ी चीज़, जो पहले पैसे का लेन देन होता था वो सब भी सरकार के द्वारा बंद कर दिया गया है। यानी आप किसी लेडी से Surrogacy करवाते हैं तो आप उसको पैसे नहीं दे सकते हैं। यानी जो एम्ब्रॉयज़ का खरीद फरोख्त हो रहा था वो भी मानव का जो एम्ब्रॉयज़ होता है, यानी युग्मनज जिसको हम हिंदी में बोलते हैं, उसकी भी खरीद फरोख्त जो थी Surrogacy एक्ट दो हज़ार दो, दो हज़ार बीस के दौरान बंद कर दी गई है। यानी अब कोई कितना भी पैसे वाला जो कोई भी है, अब केवल अपने कानून जो हमारा गवर्नमेंट का कानून है उसके अधीन ही Surrogacy का प्रयोग कर सकता है। तो दोस्तों I hope, मुझे लगता है आपको ivf और Surrogacy कंप्लीट समझ में आ गया होगा। ivf को आप लोग टेस्ट ट्यूब बेबी के नाम से भी जानते हैं। तो इस पे क्वेश्चंस भी पूछे जा चुके हैं UPSC में। पिछली बार क्वेश्चन आया था ivf में कि इसके फेलोपियन ट्यूब खराब हो जाने पे क्या होगा, या फिर उसमें पूछा गया था कि हम बच्चे के जीन्स में छेड़छाड़ कब तक कर सकते हैं, या फिर हम बच्चे कैसे कर सकते हैं। तो वो रिलेटेड क्वेश्चन UPSC के प्री में भी पूछे जाते रहे हैं और 11 मार्क्स में ivf के बारे में UPSC में भी पूछा जाता रहा। I am so sorry, इलेवन मार्क्स में mppsc में पूछा जा चुका है। अभी अभी नया एडिशन हुआ है साइंस का, तो मुझे लगता है क्योंकि ये बहुत ज़्यादा न्यूज़ में बना रहता है तो आपको पता होना चाहिए इसका। तीसरा जो आज हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों वो है 3 Parent Baby, या जिसको हम माइटोकॉन्ड्रियल थेरेपी भी बोलते हैं। दोस्तों वास्तविकता में होता क्या है कि हमारी जो कोशिका है उस कोशिका के जो नाभिक है वहाँ पर डीएनए होता है, साथ साथ कोशिका के अलग जो माइटोकॉन्ड्रिया है उसमें भी डीएनए पाया जाएगा। ठीक है, अब होता है कई बार कि जो पेरेंट्स हैं उनमें किसी प्रकार की जेनेटिक बीमारी है, जैसे कि जैसे कि मतलब पार्किंसन हो गया उनको, या फिर कैंसर हो रखा है, या फिर लंग्स की कोई बहुत बड़ी बीमारी है, ट्यूबरक्लोसिस है, या डायबिटिक हैं वो लोग जो वन बाय वन उनके बच्चों में भी आ सकती है। इस प्रकार की अगर कोई बीमारी है तो उसमें डॉक्टर लोग जो साइंटिस्ट हैं या डॉक्टर हैं जो, वो क्या करेंगे, उसका माइटोकॉन्ड्रिया हटा के किसी तीसरे व्यक्ति का माइटोकॉन्ड्रिया उसमें दे देंगे, यानी अस्वस्थ माइटोकॉन्ड्रिया को हटा के स्वस्थ माइटोकॉन्ड्रिया उसमें डाल दिया जाएगा। अब ऐसी स्थिति में जो बच्चा होगा उसमें तीन लोगों के जेनेटिक गुण होंगे, यानी एक जो मदर थी या जो भी था उसका माइटोकॉन्ड्रिया लिया गया, इस माइटोकॉन्ड्रिया को हमने इम्प्लांट करा दिया दूसरे उसमें, और इसके ओवम में दूसरे का स्पर्म है, यानी ये जो बच्चा हुआ इन तीनों का बच्चा हुआ। इसी कॉन्सेप्ट को हम 3 Parent Baby के नाम से जानते हैं। इसको दूसरी भाषा में माइटोकॉन्ड्रियल थेरेपी कहते हैं। आज के ज़माने में ये अभी तक नहीं हुआ हमारे हिंदुस्तान में, ब्रिटेन वगैरह में, ऑस्ट्रेलिया वगैरह में ऐसा हो चुका है, लेकिन हमारे हिंदुस्तान में अभी ऐसी कोई प्रैक्टिसेस चालू नहीं हुई है। लेकिन जब बहुत ज़्यादा स्वास्थ्य के लिए अवेयरनेस फैल जाएगी, लोग बहुत ज़्यादा सजग हो जाएंगे कि भाई हमें ऐसी डिसीज़ है, हमारे बच्चे को ये डिसीज़ ना हो, तो आने वाले समय में माइटोकॉन्ड्रियल थेरेपी भी आपको बहुत ज़्यादा देखने को मिलेगी। इसमें अस्वस्थ माइटोकॉन्ड्रिया को हटा के स्वस्थ माइटोकॉन्ड्रिया सेल्स में डाल दिया जाएगा। ठीक है दोस्तों, जब हम इन सब की बात कर रहे थे तो यहाँ पर हमने जो कोशिकाओं को यूज़ किया था वो थी दोस्तों जनन कोशिकाएं। कौन सी कोशिकाएं थी? जनन कोशिकाएं। ठीक है, लेकिन अब हम जिस चीज़ की बात करने वाले हैं इसको बोलते हैं हम cloning. तो इस cloning में हम दोस्तों कायिक कोशिकाओं की प्रयोग करते हैं। किन कोशिकाओं को प्रयोग करते हैं? कायिक कोशिकाओं को, जिनको हम इंग्लिश में बोलते हैं सोमैटिक। सोमैटिक सेल्स का हम इसमें क्या करते हैं, प्रयोग करते हैं। मैं आपको उन दोनों का डिफरेंस बता देता हूं, आप समझेंगे।
तो दोस्तों जो गैमेटिक सेल्स हैं या जनन कोशिकाएं हैं, अगर हम इनके क्रोमोसोम्स की बात करते हैं, डीएनए की बात करते हैं, तो यहाँ पर आपको 22 प्लस एक्स, 22 प्लस वाई देखने को मिलेगा। इन मेल यानी पुरुषों में आपको जो क्रोमोसोम्स दिखेंगे वो 22 प्लस एक्स या 22 प्लस वाई, यानी जो न्यूक्लियस होगा उसके न्यूक्लियस में केवल 23 क्रोमोसोम्स होंगे, या तो 22 प्लस एक्स या 22 प्लस वाई, यानी वन बाई वन जो बहुत सारे स्पर्म्स हैं उन कई स्पर्म्स में एक्स वाले होंगे, कई स्पर्म में वाई वाले होंगे। मिलियंस ऑफ स्पर्म होते हैं, 2 मिलियन करीब करीब, यानी 20-25 लाख में। और इसमें या तो एक्स होगा या वाई होगा। ये डिफाइन करता है कि जो बाद में ऑफस्प्रिंग बनेगा यानी जो बच्चा बनेगा, संतति होगी, वो महिला होगी या पुरुष होगी। महिला में केवल, महिला के ओवम में केवल 22 प्लस एक्स होंगे। अगर हम कायिक कोशिकाओं की बात करते हैं तो इसमें दोस्तों 23 पेयर्स होते हैं, यानी 22 plus X Y, sorry forty four plus X Y, forty four plus X Y, यानी complete complete 23 pairs, that is 46। अगर हम महिलाओं की बात करेंगे तो ये होंगे चवालीस प्लस एक्स एक्स और फर्दर चवालीस प्लस एक्स एक्स। महिलाओं में वाई वाला होता ही नहीं है, तो ये वाई, वाई बाद में जाकर क्या बनता है, पुरुष बन जाता है। तो जब आप बात कर रहे हैं ivf की या टेस्ट ट्यूब बेबी की, तो उस स्थिति में क्या किया गया है, इनके स्पर्म को इनके ओवम से मिलाया है। तो इनके स्पर्म में जो न्यूक्लियस था उसमें या 22 प्लस एक्स मिला होगा, 22 प्लस एक्स है तो 44 प्लस एक्स एक्स बन गया, तो वो महिला बन गई। अब 22 प्लस वाई, बाईस प्लस एक्स वाई से एक्स से मिल गया तो वो 44 प्लस एक्स वाई एक्स वाई बन गया, तो वो पुरुष बन गया। ठीक है, तो हमारी बॉडी में स्पर्म यानी शुक्राणु और अंडाणु ये दो गैमेटिक या सेल्स हैं, यानी जनन कोशिकाएं। इन दोनों कोशिकाओं के अलावा जितनी भी कोशिकाएं हैं वो सारी की सारी कोशिकाएं दोस्तों कायिक कोशिका होती हैं, यानी हमारी आंखों में, बालों पे, नाखून पे, नाक पे, एवरीवेयर हमारी बॉडी में जितनी भी जगह हैं उन सारी जगहों पर जो कोशिकाएं हैं वो कायिक कोशिकाएं हैं, जिनके पास 43 जोड़े होते हैं क्रोमोसोम्स के। लेकिन हमारे जो स्पर्म्स यानी शुक्राणु हैं या अंडाणु हैं वो उनको हम जनन कोशिका बोलते हैं और उनके पास पेयर्स नहीं होते, उनके पास इतना समझिए कि 23 क्रोमोसोम्स होंगे। ठीक है, तो जिससे महिला पुरुष आपको बाद में पता चलता है। जब मेरे कान की कोशिका है, जब ये कोशिका डैमेज होगी तो ये बिल्कुल वैसी कोशिका बना देगी जैसे इसके पहले की कोशिका थी। मेरे लीवर की, मेरे किडनी की या मेरे इंटेस्टाइन की, जहाँ पर भी कोई कोशिका डैमेज होती है बिल्कुल वैसी की वैसी कोशिका वो क्या कर देगी, बना देगी। तो ये जो डीएनए है इसमें कितने क्रोमोसोम्स हैं, सिमिलर क्रोमोसोम्स हैं। बाद में मिटोसिस के तहत ये बिल्कुल वैसे के वैसे क्रोमोसोम्स बना देगी। अब क्योंकि हमने इस चीज़ का प्रयोग करके हमने यूज़ किया था ivf या Surrogacy का या 3 Parent Baby का, इन जो कोशिकाएं होती हैं इन कोशिकाओं का यूज़ करके हम कराते हैं cloning.
ठीक है, थोड़ा सा और इसको ढंग से समझा देता हूँ। देखो, हमारे पास जो गुण है वो हमारे मम्मी और पापा के दोनों के मिले जुले गुण हैं, क्योंकि हमारे पिताजी के जो शुक्राणु होंगे उसके गुण तेईस गुण अलग थे और जो हमारे माताजी के थे उनके तेईस गुण अलग थे। लेकिन हमारी जो सेल्स दोबारा जो सेल्स बना रही है वो बिल्कुल सिमिलर सेल्स बना रही है। यानी इस पद्धति में क्या किया जा रहा है, cloning में किसी भी जंतु की कोशिका ली, कौन सी कोशिका, कायिक कोशिका। अब इस कायिक कोशिका में कितने गुण हैं, कितने क्रोमोसोम्स हैं, छियालीस, तेईस पेयर्स हैं, है ना। अब जैसे महिला की होगी तो महिला और पुरुष की होगी तो पुरुष, समझ पा रहे हैं, महिला पुरुष की होगी पुरुष, महिला की होगी तो महिला। अब मान लीजिए जैसे एक शीप थी, इसका नाम था डोली। अब डोली का जो शीप थी, जो डोली शीप थी, इस शीप का इन लोगों ने क्या किया, एक सोमेटिक सेल उठाया और इस सोमेटिक सेल को किसके पास लेके गए, एक अंडाशय से निकले हुए अंडाणु के पास, यानी ओवम के पास लेके गए। अब इस ओवम का इन लोगों ने क्या कर दिया, जो न्यूक्लियस था उसको निकाल दिया, जो नाभिक जो केंद्रक था उसको निकाल दिया। अब ये जो अंडा अंडाणु है, ओवम है, अब ये बिना न्यूक्लियस का बचा। अब इसमें क्या किया, जो ये इसकी सोमेटिक सेल थी इसका न्यूक्लियस इसमें डाल दिया, ठीक है, इसका न्यूक्लियस क्या किया इसमें डाल दिया सोमेटिक सेल का। अब इसमें पूरे गुण कौन से वाले हो गए, इस डोली शीप के हो गए। अब इसको ले जाके इन्होंने टेस्ट ट्यूब में ले गए, उसको थोड़ा सा करंट दिया और उसमें क्या हुआ, प्रजनन चालू हो गया, यानी उसमें विखंडन चालू हुआ। अभी इतना समझिए, जब विखंडन चालू हुआ तो इसको हम बोलते हैं ब्लास्टोसिस्ट। इस ब्लास्टोसिस्ट को क्या किया गया, एक सरोगेट उठाई गई, यानी एक और शीप उठाई गई, उस शीप के यूटेरस में उसको, उस शीप के यूटेरस में उसको क्या किया गया, इम्प्लांट कर दिया गया और ऐसे जाकर डोली शीप का क्लोन तैयार किया गया। अब जो भी इसका जो क्लोन तैयार किया गया ना दोस्तों, उसके गुण जो रहे, यानी इसकी जो प्रॉपर्टीज रही, उसका जो डीएनए रहा, बिल्कुल हूबहू डोली शीप जैसे रहा। यानी डोली जो मदर शीप थी, सॉरी डोली की जो मदर थी, उसके पास जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन थी, सिमिलर जेनेटिक इंफॉर्मेशन इस डोली के पास भी है। यानी आप ये समझिए कि जैसी की जैसी, मतलब अगर आपका क्लोन बना दिया गया तो मतलब बिल्कुल आपके जैसा ही एक और इंसान पैदा हो जाएगा। हाँ, होगा ऐसा कि मतलब आप 24 साल के तो 24 साल का पैदा नहीं होगा, होगा वो 9 मंथ से ही, लेकिन जब वो आपके जितना बड़ा होगा तो बिल्कुल आप जैसा दिखने लगेगा, ठीक है। लेकिन ह्यूमंस में cloning करना बैन है। तो <clears throat> ये जो डोली, जो ऑफस्प्रिंग बनी है, जो इसकी संतति बनी है, इसके जो जेनेटिक गुण है वो इसकी मदर के समान हो गए। इस सारी पद्धति को दोस्तों हम लोग बोलते हैं cloning.
तो इसको एक बार और समाप्त कर देता हूँ। cloning में हमने कुछ नहीं किया, एक सोमेटिक सेल उठाई, उस सोमेटिक सेल का हमने क्या किया है, न्यूक्लियस लिया, उस न्यूक्लियस को हमने एक ओवम जो कि अगेन जेनेटिक में गैमेटिक सेल है उसका न्यूक्लियस निकाल दिया और इस न्यूक्लियस को इधर डाला और इनका निषेचन करा दिया टेस्ट ट्यूब में, और फिर इसको किसी मदर, जिसको हम सरोगेट ही बोलेंगे, उसमें इम्प्लांट कर दिया और नौ महीने के बाद हमारा क्लोन तैयार हो गया। तो ये सारी पद्धति हो गई cloning की। तो दोस्तों आज हमने रिप्रोडक्टिव सिस्टम में पुरुषों के जनन अंगों की, महिलाओं के जनन अंगों की, साथ ही साथ ivf टेक्नोलॉजी क्या होती है, Surrogacy क्या है, 3 Parent Baby और cloning की बात कर ली। इससे दोस्तों हर साल लगातार क्वेश्चन आते रहे। I hope आप लोग इनको पढ़ेंगे और समझेंगे तो आपको समझ में आएगा कि ये क्वेश्चंस कैसे रहे। तो आपसे ivf के बारे में कुछ पूछता है तो आप ivf के बारे में बता सकते हैं। अगर आपसे cloning के संबंध में कोई चीज़ पूछी जाती है तो आप cloning के संबंध में पूरा पूरा बता सकते हैं। I hope आपको ये सारी चीज़ें समझ में आई। नेक्स्ट वीडियो में दोस्तों मैं इसके साथ आपको स्टेम सेल्स, स्टेम सेल्स के बाद जीएमओ जिसको हम जेनेटिकल मॉडिफाई ऑर्गेनिज्म कहते हैं, और साथ में अपन पढ़ेंगे डीएनए टेक्नोलॉजी, डीएनए इंजीनियरिंग जिसमें आप पढ़ेंगे बार कोडिंग क्या होती है, बार कोडिंग के अलावा हम जेनेटिक फिंगरप्रिंटिंग कैसे यानी डीएनए फिंगरप्रिंटिंग कैसे करते हैं, जेनेटिक मार्केट मार्किंग जो मार्कर होते हैं वो कैसे होते हैं, वो सारी चीज़ों के बारे में हम वन बाय वन करके चर्चा करेंगे। I hope आप सबको वीडियो बहुत ज़्यादा पसंद आया होगा और आप एक दो बार अगर आपको कुछ समझ में नहीं आया इस वीडियो को दो तीन बार देखिएगा और आपके नोट्स तैयार कीजिएगा और साथ में अच्छी बुक्स को रेफर कीजिएगा। I think आप सारे जो कॉन्सेप्ट हैं उन सबको ढंग से समझ पाएंगे। Have a good day दोस्तों।